हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एंड जैसा कि आपने देख लिया है कि हिमाचल प्रदेश में जो टीजीटी का बैच है आपके पास, जो बैच वाइज भर्ती थी, उसका जो रिजल्ट है आपके पास वो रिलीज़ हो चुका है। एंड आपको पता है 50-50% जो है वो आपके पास वैकेंसीज फिल की जाती हैं। तो आज हम बात करेंगे आपके पास उन सब स्टूडेंट्स के लिए जो कि आपके पास प्रिपेयर कर रहे हैं HP TGT commission 2024 के लिए एंड स्पेशली medical के लिए, non medical के लिए और आर्ट्स के लिए। तो आज हम बात करेंगे आपके पास किस तरह का syllabus जो है आपके पास रहता है हिमाचल प्रदेश TGT commission में। अब TGT commission सिर्फ वही बच्चे जो हैं इसमें आपके पास जो है अप्लाई कर सकते हैं जिनका जो HP TET है वो क्लियर हो, प्लस साथ में जिनकी जो बीएड है वो भी क्या होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए। यानी ऐसा ना हो कि अपीयरेंस में हो, अपीयर वाले भी वैलिड नहीं होते हैं। क्लियर? तो जिनका TET भी क्लियर हो चुका है और बीएड भी क्लियर हो चुकी है वो Himachal Pradesh trained graduate teachers जो कि आपके पास सिक्स टू टेंथ तक के लिए जो है वो पढ़ाते हैं, उनके लिए वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जो कि medical यानी आप साइंस पढ़ाएंगे, non medical आप मैथमेटिक्स पढ़ाएंगे, आर्ट्स में आपके पास आपके जो English वाले सब्जेक्ट होते हैं उनके लिए जो है आप एप्लीकेबल हो जाते हैं एंड जो आपकी एसएसटी होती है उसके लिए। आज हम बात करेंगे syllabus, क्या आपके पास syllabus रहने वाला है, लेटेस्ट exam pattern कि जो नया exam pattern है वो किस तरह से आपके पास रहेगा और किस तरह से आप उसकी प्रिपरेशन यहाँ पे कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हम बैकग्राउंड में चलेंगे आपके पास कि ओल्ड पैटर्न क्या था, फिर जो न्यू पैटर्न आपके पास आया वो कौन सा है एंड क्या आपके पास कोई नया पैटर्न आपको देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन उससे पहले देखो, पैटर्न तो चलो ठीक है, है ना, पैटर्न तो चलो होता रहता है, लेकिन सबसे पहले आपके साथ हम बात करेंगे syllabus की, क्योंकि पैटर्न चाहे कोई भी हो जाए syllabus आपके पास वो ही रहने वाला है। क्वेश्चन की मार्जिनिंग ऊपर नीचे हो सकती है, 5-10 क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन जो syllabus है वो कभी भी चेंज नहीं होता है। तो आपके पास चाहे एक पेपर हो चाहे आपके पास दो पेपर हो, syllabus आपके पास हमेशा एक ही रहेगा। तो syllabus के अकॉर्डिंग चलें तो बहुत से कॉमन पोर्शन आपके पास यहाँ पे आपको देखने को भी मिलते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें आपके पास जो कॉमन पार्ट होता है सभी के लिए, वो आपके पास फर्स्टली होती है जो आपकी साइकोलॉजी है, प्लस जो आपकी पेडागॉजी हो गई, प्लस जो आपकी नेशनल कमीशन है, ठीक है, जो आपकी नेशनल कमीशन है, आपके पास साइकोलॉजी, पेडागॉजी, नेशनल कमीशन, आपके लिए हिंदी प्लस English आपकी रीजनिंग, रीजनिंग हो गई आपके पास, लॉजिकल एबिलिटी, इसी के अंदर सारी चीज़ें आपकी चेक हो जाती है। टीचिंग एप्टीट्यूड पेडागॉजी का ही पार्ट है, वो उसी के अंदर आपके पास कवर हो जाता है। आपका HP GK प्लस आपका Indian GK, Indian GK, ये जो है ये कॉमन फील्ड है, चाहे आप medical के स्टूडेंट हैं, चाहे आप नॉन medical के स्टूडेंट हैं, चाहे आप आर्ट्स से रिगार्डिंग स्टूडेंट हैं, ये सारा का सारा syllabus आपको आएगा ही आएगा एग्जाम में, आप कुछ भी कर लीजिए। क्लियर? ये syllabus आपको आएगा ही आएगा। बाकी जो आपके मेन सब्जेक्ट हैं, जैसे अब देखो ना, आर्ट्स वालों के लिए बेनिफिट क्या है कि जो Indian GK है उसी के अंदर आपका जो एसएसटी है वो कवर हो जाता है। बस थोड़ा सा फर्क ये होता है कि नॉर्मली जो जीके होता है उसमें कम लेवल रहता है, बाकी आप सबके लिए बहुत डीप लेवल रहने वाला है। नॉन medical के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स इंट्रोड्यूस हो जाते हैं और medical के लिए आपके पास केमिस्ट्री, बॉटनी एंड जूलॉजी जो इसमें इंट्रोड्यूस हो जाते हैं। बाकी ये सारा का सारा syllabus इसी तरह से आपके पास रहने वाला है। ये आपके मेन सब्जेक्ट हैं जो मेन वेटेज लेके जो है आपके पास यहाँ पे आते हैं। क्लियर? अब बात करेंगे थोड़ा सा प्रीवियस पैटर्न के अकॉर्डिंग किस तरह से आपके पास इनकी नंबरिंग रहती थी और किस तरह से आपके पास ये अवेलेबल थे। ओके, ये पैटर्न है, ये सारे सब्जेक्ट कवर होंगे। अगर एक पेपर होगा तो भी ठीक है, दो पेपर हो रहे हैं तो भी ठीक है। क्लियर? अगर हम थोड़ा सा पीछे चलें, आपके पास Himachal Pradesh staff selection commission यानी हिमाचल प्रदेश एसएससी के द्वारा या Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा जो exam pattern लिया जाता था वो 120 प्लस 70, सॉरी 70 लिख दिया यहाँ पे, 50 है ना, 120 प्लस 50 का पैटर्न जो है यहाँ पे लिया जाता था। यानी 120 जो आपके होते थे वो आपके मेन सब्जेक्ट होते थे, आपके जो मेन सब्जेक्ट होते थे वो इंट्रोड्यूस होते थे। 50 में आपका हिंदी, English, रीजनिंग, आपके आ, हिंदी हो गई, English हो गई, रीजनिंग हो गई, आपका HP GK, आपका Indian GK एंड आपका करंट अफेयर, ये सारा जो है 50 के अंदर कवर होता था। तो जो ये है ओल्ड पैटर्न, ठीक है, सभी में ऐसा ही था। medical में आपके बॉटनी, जूलॉजी एंड बॉटनी हो गई, जूलॉजी हो गई, केमिस्ट्री हो गई, इसी के अंदर साइकोलॉजी, नेशनल कमीशन, ये 120 का आता था आपके पास, और जब बाकी 50 बच गया जो यहाँ पे कॉमन पैटर्न है, Hindi, English, reasoning, HP GK, Indian GK, current affair, सभी में ऐसा ही रहता था। न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग देखा जाए जो आपके पास Himachal Pradesh public service commission के द्वारा जो यहाँ पे लाया गया था फॉर क्लास थ्री वैकेंसीज के लिए, जिसमें उन्होंने टू exam pattern टू exam pattern, जो फर्स्ट जो था आपके पास फॉर क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए था और सेकंड जो था आपके पास एलिजिबिलिटी, जो आपके मेन जो आपके एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, जो सब्जेक्ट ओरिएंटेटेड होता है, है ना, जिसको सेट भी बोल देते थे, सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट, जिसमें आपके मेन सब्जेक्ट आते थे। इसमें आपके पास English, हिंदी, रीजनिंग एंड आपके जो जीके है उसको यहाँ पे कवर अप किया जाता था, जो फर्स्ट पेपर था, जो कि क्वालिफाइंग मार्क्स था आपके पास। क्लियर, सभी में इसी तरह से इंट्रोड्यूस किया गया था। अब आपके पास आ चुका है न्यू बोर्ड, हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग। कुछ इसी तरह से आपके पास होता है, हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग आपके पास आ चुका है। अब उसके अकॉर्डिंग जो क्लास थ्री की वैकेंसीज हैं उसमें कौन सा पैटर्न जो है वो अपनाया जाएगा, ये अभी तक एक संशय का विषय बना हुआ है। क्लियर। लेकिन अगर आप एक चीज नोट करेंगे सभी में कि जो एग्जाम है आपका उसका जो सब्जेक्ट है वो चेंज नहीं हो रहे हैं। आपके पास चाहे सिंगल सब्जेक्ट हो रहा है, चाहे आपके पास डबल सब्जेक्ट हो रहे हैं, यानी चाहे सिंगल पेपर होगा, पहले आपके पास सिंगल पेपर की बात कही गई, फिर आपके पास डबल यानी दो एग्जाम्स की बात कही गई। अब यहाँ पे क्या होगा वो अभी तक थोड़ा सा यहाँ पे डाउट बना हुआ है कि आपके पास सिंगल पेपर लिया जाएगा कि आपके पास वहां पे डबल पेपर लिया जाएगा। इस बात को भूल जाओ, है ना, आपको तो टेस्ट क्लियर करना है, चाहे आपके पास सिंगल पेपर हो डबल, पढ़ना तो आपको उतना ही पड़ेगा, चाहे आप सिंगल के लिए पढ़ो चाहे डबल के लिए पढ़ो, क्योंकि आपके पास जो सब्जेक्ट वो सेम रहने वाले हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए नॉन मेडिकल का अभी हम बुक्स के बारे में बात करेंगे और कितना डीप आपको पढ़ना है वो भी बात करेंगे। नॉन मेडिकल के लिए हो गया आपके पास, मेडिकल के लिए हो गया और आर्ट्स के लिए, क्योंकि टीजीटी के अंदर अभी ये तीन कैटेगरीज ही आपके पास आती हैं। यहाँ पे आपके पास फिजिक्स, यहाँ पे आपके पास केमिस्ट्री और यहाँ पे आपके पास मैथ्स जो मेन सब्जेक्ट है। यहाँ पे आपके पास बॉटनी, जॉलॉजी एंड आपके पास केमिस्ट्री, ठीक है। यहाँ पे आपके पास जो एसएसटी है जो कि आपका मेन सब्जेक्ट के फॉर्म में यहाँ पे वर्क करता है। आपके पास English भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हिंदी आपके पास काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी आपके पास रीजनिंग जो है मे बी हो सकता है कि वो इंट्रोड्यूस करे, क्योंकि थोड़ा सा टीचर्स की जो रीजनिंग स्किल है वो भी चेक की जाती है। आपके पास साइकोलॉजी हो गई, plus pedagogy plus national commission आपके पास हो गए, HP GK plus Indian GK हो गया, करंट अफेयर आपके पास हो गया। क्लियर, यही चीज़ें यहाँ पे भी इंट्रोड्यूस होगी। साइकोलॉजी में ही हम इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं सारी चीज़ों को, ठीक है। साइकोलॉजी में ही जो नेशनल कमीशन पैडागॉजी है उसी को हम यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं आपके लिए। क्लियर, आपको एचपी एंड जो Indian GK है वो तो कंपलसरी है सभी को ही।
क्योंकि आप एचपी का एग्जाम दे रहे हैं तो ये कंपलसरी है, प्लस करंट अफेयर भी आपको यहाँ पे आएंगे एंड आपके पास हिंदी भी होगी और आपके पास English भी इसके अंदर इंट्रोड्यूस होगी, प्लस आपके पास लॉजिकल रीजनिंग भी इसमें इंट्रोड्यूस हो सकती है। Clear? Hindi plus English plus logical reasoning. तो आपके पास ये पूरा syllabus है जो प्रीवियस में भी फॉलो होता था। ये आपके कोर सब्जेक्ट हैं जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये आपके मेनली जो कोर सब्जेक्ट्स हैं, यहीं से आपका मोस्टली जो आपकी सिलेक्शन है वो होने के चांसेस आपको लगता है कि यहाँ से होंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आपके जो जीके वाले पोर्शंस हैं वो आपके मेन सब्जेक्ट के साथ इंट्रोड्यूस रहते हैं, लेकिन अगर आपको श्योरिटी चाहिए हंड्रेड परसेंट अपनी सिलेक्शन की, तो आपको जो है आपके हर एक फील्ड को जो है वो टाइट करना पड़ेगा, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत टफ होने वाला है। ये इस बेसिस के ऊपर नहीं बोल रहा मैं कि आपके पास बहुत हार्ड मैट जाएगी, नहीं। एक्चुअली बच्चों को तैयारी करते हुए चार से पाँच साल हो चुके हैं रेगुलर, तो जितनी ज़्यादा तैयारी होगी उतना पेपर में कंपटीशन बढ़ेगा, जितना ज़्यादा कंपटीशन बढ़ेगा आपको उतना ज़्यादा जो है वो टाइम देना पड़ेगा अपनी तैयारी के लिए, क्योंकि जो पाँच साल से तैयारी कर रहा है उसका परफॉर्मेंस भी उसी तरह से होगा, उतना अच्छा परफॉर्मेंस उसका होगा, है ना। तो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। अब इसकी तैयारी आप कैसे करें और कहाँ से करें, सबसे पहले यही बात आती है। अगर आप बात करते हो अपने मेन सब्जेक्ट की, जो आपके मेन कोर सब्जेक्ट हैं, सबसे पहले तो आपको सिक्स से लेकर सिक्स टू ट्वेल्व तक के जो N C E R T की जो बुक्स हैं वो आपको कंप्लीट आनी चाहिए। जैसे मान लीजिए आप बात कर रहे हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की, या बॉटनी जॉलॉजी की बात कर रहे हो, या एसएसटी की बात कर रहे हो, ये आपको पूरी आनी चाहिए। एनसीईआरटी के साथ साथ आपको एनसीईआरटी एग्जाम्पलर बुक आती है आपके पास, एक एनसीईआरटी बुक्स होती है, एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर्स की बुक होती है, उसको आप फॉलो कर सकते हैं आराम से, ठीक है। फिर आपके पास बात आती है साइकोलॉजी की, तो साइकोलॉजी के लिए भी आपके पास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की जो बुक्स हैं वो आपके पास अवेलेबल हैं, प्लस कोई और ऑथर है आपके पास उसकी बुक्स को भी आप फॉलो कर सकते हैं। पैडागॉजी के लिए भी, ठीक है। नेशनल कमीशन के लिए आपको वेरियस सोर्सेज मिल जाएंगे, आपकी जो बीएड की बुक होती है उसके अंदर भी आपको जो है ये मिल जाती है, तो वहां से भी आप इसको फॉलो कर सकते हैं। HP and Indian GK plus current affair तो आपको सोर्सेज से ही ढूंढने पड़ेंगे, करंट अफेयर के लिए स्पेसिफिक बुक्स भी मिल जाती है, बाकी सोर्सेज भी आपको मिल जाते हैं। बाकी Indian GK and HP GK के लिए आप आकाश की बुक को फॉलो कर सकते हैं, आप लूसेंट की बुक्स को फॉलो कर सकते हैं, या फिर जो एनसीईआरटी की बुक्स होती हैं वो भी तो आपके पास अवेलेबल है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन कंप्लीट पढ़ना हो तो आप इंडियन के लिए उसको फॉलो कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से वहां पे वो चीज़ें मेंशन की होती है आपके पास। ओके, एंड जो हिंदी है प्लस जो English है आपके पास एंड जो आपके पास रीजनिंग हो गया, तो रीजनिंग तो बेसिक है, आप बेसिक बुक्स कोई भी फॉलो कर सकते हैं वहाँ से। प्लस साथ में English और हिंदी के लिए जो आपके पास grammar है टेंथ तक के, वो आपके लिए सफिशेंट होते हैं उसमें, ठीक है, उससे आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। क्लियर? तो आपके पास पूरा का पूरा exam pattern है। देखने को आपको लग रहा होगा कि बहुत ही टफ टास्क है आपके पास, लेकिन आप इसको अच्छे से कवर कर सकते हैं। बस थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस देनी पड़ेगी। मिनिमम मिनिमम सिक्स मंथ अगर आप अपना ट्वेंटी फोर आवर्स पूरा का पूरा अपनी प्रिपरेशन में देते हैं तो आराम से पॉसिबिलिटी है कि आप अपने टेस्ट को यहाँ पे निकाल पाएंगे। कम से कम छः महीने आपको दिलो जान से तकरीबन बारह से पंद्रह घंटे प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। तो डिपेंड करेगा आपके पास कब आपका एग्ज़ाम जो है वो आता है और उसके बेसिस के अकॉर्डिंग। लेकिन आज से तैयारी शुरू करेंगे, जितना ज़्यादा टाइम आपको पढ़ने के लिए मिलेगा उतना अच्छा रहेगा, है ना। बाकी कोई भी हेल्प चाहिए होगी, क्योंकि पहले ही हम आपके लिए ऑलरेडी वीडियोस यहाँ पे बना चुके हैं syllabus से रिगार्डिंग, आप उनको जाके चेकआउट कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर के पेपर्स अब थोड़ा मिलना मुश्किल हो जाएंगे क्योंकि जो वेबसाइट है वो बंद हो चुकी है, लेकिन आपको एप्लीकेशंस में एंड जो गूगल के रिसोर्सेज हैं वहाँ से वो मिल जाएंगे। तो बेस्ट बुक आपके पास N C E R T की जो थ्योरी वाली है एंड जो एग्जाम्पलर है वो आपके लिए सफिशेंट होती हैं, ठीक है। Exam pattern लेटेस्ट अभी किसी को भी पता नहीं है किस तरह से वो फॉलो किया जाएगा। Syllabus आपके साथ हमने मेंशन कर दिया, syllabus में कभी भी कोई चेंज नहीं होता है, syllabus आपके पास उसी तरह से रहता है। क्लियर? चलिए, तो all the best for your exams, अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए एंड मिलते हैं आपके पास जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहेगी आपके एग्जाम की तैयारी के लिए। जो बच्चे लेटेस्ट exam पैटर्न्स के लिए थोड़ा सा वेट कर रहे हैं वो न्यू नोटिफिकेशन का वेट कीजिए। मे बी अब आचार संहिता ऑलरेडी लगने ही वाली है, तो उसके बाद आपके जो कमीशंस हैं मोस्ट प्रोबेबिलिटी चांस है कि उसके बाद उनके डेट्स भी आएंगी। तो जितना जल्दी आप अपनी तैयारी शुरू करेंगे उतना आप सबके लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.